अलो फ्रेंड मैं अपना गाउं आया हुआ हूँ और आप भी मैं अपने गाउं का मार्केट जा रहा हूँ हम लोगाज गाउं में सुखुर बार को मार्केट लगता है मेरा गाउं से दो तिन किलो मेंटर के दूर में है और मैं पजार जा रहा हूँ आप देखिए यह सब धान का खेती है और मैं देखिए पाइदल जाने का रास्ता कैसे है यहां इसका हीड में हम लोग को जाना पड़ता है देखिए जो रास्ता है पाइदल रास्ता है देखिए यह रास्ता में पूरा घास भी भाड़ा है बड़ा भड़ा घास भी दिखे देगा आपको घास का बीचो बीच जाना पड़ता है आद्वी लोग इहीं पर इसका बीचो बीच जाते है रास्ता बन गया है और गांस सब साइड सेट में बड़ा बड़ा घंस है देखिए यह सब बड़ा घंस है अब देखिए दन सब की से भाई दन पुटा है और अब जे बड़ा सा दूर में देखिए का बड़ा कहाँ से और इसका बीचों बीचों करता है। देखें इसका बीचों बीच रश्ता है। इसके बीचों बीचराके मेरे को जाना पड़ रहा है। और और पहार ते की लिचेक ल्हाइवें के ॐ बढ़ा बढ़ा खास है थे रजुआ फूर खास का बीचो बीच मेरे तो जाना पड़ रहा है यहां कोर रस्ता है यह लोग यहां जो कर देखें दिद्र रस्ता अचाशे शिए इसका बीचो बीच वित नहीं जा रहा हूं कि यह देखिए कि इतना बड़ा बड़ा घास है और मैं इसका बीचो बीच होके जा रहा हूं है पानी बीच में राष्टा दिखे दे रहा है इसी में इसी पानी में मेरे को पार होके जाना पड़ेगा देखिए धान सब दिख रहा है किसे पूटा हुआ है ब्राउन कलर का थोड़ा थोड़ा दिख रहा है कि अपानी के बिचों बिच मेरी कर जाना पड़ीगा यह पानी में जैना पड़ीगा मेरे क Mick पो आब बोस्कु एसको यह हम लोग कांव कम मैरा गांव का पहाड है इखी है यहां से है कि इसे दिख रहे है है शो घद्रक्ट हम सब सब्सक्राइब है को जहाँ हमों दो इतना बंब समन मिलता है सब जिसा पूरा तजया मिलता है फूर çेति करते हैं चास करते हैं और उसको बेचने के ले लाथे हैं और पहाड में भी कुछ-कुछ चीजिये मिलता है वह सब को भी बेचने के लाते हैं देखिए कितना सुन्दर दिख रहा है कितना सुन्दर उटा हुआ है अजान कितना सुन्दर हुआ है देखिए है आइ आइ कि अ इस साल हम लोग का गाउं में गाउं तरह बारिस भी अच्छा नहीं हुआ फिर भी